नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें। अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को ड्रग्स केस में अभी राहत नहीं मिली है। SIT चीफ ने कहा है कि ये कहना जल्दबाजी होगी कि आर्यन खान के खिलाफ कोई सबूत नहीं है। वहीं कल 3 मार्च से शुरू हो रहे maharashtra के बजट सत्र में मंत्री नवाब मलिक का मंत्रिमंडल से इस्तीफा लिए जाने को लेकर भारी विरोध किए जाने की आशंका है। तो शिवसेना नेता संजय राउत ने फिर ट्वीट किया है कि I repeat, बाप बेटा जेल जाएंगे। इस बीच कोयले की कमी के कारण परली ताप बिजली संयंत्र की एक इकाई से बिजली का उत्पादन बंद कर दिया गया है। इससे आने वाले दिनों में बिजली संकट गहरा सकता है। उधर भाजपा के वरिष्ठ नेता और विधायक आशीष शेलार ने प्रदेश के पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे से लवासा सिटी परियोजना मामले में राज्य सरकार की भूमिका स्पष्ट करने की मांग की है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को ड्रग्स केस में अभी राहत नहीं मिली है। पहले खबर आई थी कि आर्यन खान के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला है, लेकिन अब इस पर SIT चीफ और एनसीबी डीडीजी संजय सिंह ने कहा है कि जांच अभी जारी है। ये कहना जल्दबाजी होगी कि आर्यन खान के खिलाफ कोई सबूत नहीं है। कई बयान दर्ज किए गए हैं, अभी तक किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पाए हैं। इससे पहले बताया जा रहा था कि आर्यन खान को क्लीन चिट मिलने वाली है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम की तरफ से ये जानकारी सामने आई थी। बताया जा रहा था कि इस बात का कोई सबूत नहीं मिला है कि वो एक बड़ी ड्रग्स साजिश यानी इंटरनेशनल ड्रग्स ट्रैफिकिंग सिंडिकेट का हिस्सा थे। क्रूज पर मारी गई रेड में भी कुछ अनियमितताएं थी, जिस वजह से उनकी गिरफ्तारी हुई। अधिकारियों ने बताया कि आर्यन के चैट से ये नहीं पता चलता है कि वो किसी इंटरनेशनल सिंडिकेट का हिस्सा था। छापे की वीडियो ऑडियो रिकॉर्डिंग नहीं की गई थी, जैसा कि एनसीबी मैनुअल द्वारा अनिवार्य किया गया था। इस मामले में गिरफ्तार किए गए आरोपियों के पास से बरामद नशीली दवाओं को सिंगल रिकवरी के रूप में दिखाया गया था। एनसीबी के डायरेक्टर एसएन प्रधान को रिपोर्ट सौंपने में अभी कुछ महीने और लग सकते हैं। आखिरी फैसला लेने से पहले कानूनी राय ली जाएगी, खासतौर पर इस पहलू के लिए कि क्या आर्यन पर ड्रग्स कंज्यूम करने के लिए आरोप लगाया जा सकता है, भले ही उसने कोई ड्रग्स नहीं ली हो। कल 3 मार्च से maharashtra का बजट सत्र शुरू हो रहा है। इस बजट सत्र में राकांपा नेता और कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक का मंत्रिमंडल से इस्तीफा लिए जाने को लेकर भारी विरोध किए जाने की आशंका है। maharashtra बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और विधायक चंद्रकांत पाटिल ने चेतावनी दी है कि अगर मलिक को पद से नहीं हटाया गया तो बीजेपी ये बजट सत्र नहीं चलने देगी। पाटिल के इस बयान का जवाब देते हुए एनसीपी के maharashtra अध्यक्ष जयंत पाटिल ने जोरदार हमला बोला है।
उन्होंने कहा कि विपक्ष चाहे कितना भी हंगामा कर ले, लेकिन नवाब मलिक का इस्तीफा नहीं लिया जाएगा। ये बात हमने पहले भी कही थी और अब भी कह रहे हैं। जयंत पाटिल के मुताबिक बजट सत्र के पहले विपक्ष को भी चाय पार्टी का निमंत्रण दिया जाएगा। हालांकि वे हर बार की तरह इस बार भी नहीं आएंगे, लेकिन मेरी उनसे ये मांग है कि वे इस कार्यक्रम में जरूर आए, क्योंकि बातचीत से सभी सवालों के हल निकलते हैं। अधिवेशन में विधानसभा अध्यक्ष पद के चुनाव की भी तैयारियां महाविकास आघाड़ी की तरफ से की जा रही है। पाटिल ने कहा कि आर्यन खान मामले पर मुखरता से अपनी बात रखने वाले नवाब मलिक को निशाना बनाया गया है। उन्होंने कहा कि SIT की रिपोर्ट के अनुसार शाहरुख खान के बेटे को फंसाया गया है। इस बीच एनसीपी के मुखिया शरद पवार ने पार्टी कोटे से सरकार में शामिल मंत्रियों की समीक्षा बैठक बुलाई, जिसमें अधिवेशन में होने वाले कामकाज के संदर्भ में चर्चा की जाएगी। वहीं शाम के समय महाविकास आघाड़ी के नेताओं की भी बैठक बुलाई गई है, जिसमें बजट सत्र पर महाविकास आघाड़ी के सभी नेताओं से चर्चा की जाएगी। शिवसेना के सांसद और वरिष्ठ नेता संजय राउत ने maharashtra भाजपा पर निशाना साधा है। उन्होंने ट्वीट किया है कि I repeat, बाप बेटा जेल जाएंगे। इसके अलावा तीन सेंट्रल एजेंसी के अधिकारी और उनके वसूली एजेंट भी जेल जाएंगे। maharashtra झुकेगा नहीं। maharashtra में शिवसेना बनाम बीजेपी की दुश्मनी और भी ज्यादा गहरी होती जा रही है। एक तरफ जहां मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार maharashtra सरकार कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक सलाखों के पीछे है, तो दूसरी तरफ महाविकास आघाड़ी भी बीजेपी नेताओं की पोल खुलने में जुटी हुई है। इसी कड़ी में राउत का ये ट्वीट काफी अहम है। इस ट्वीट के मायने अगर निकाले जाएं तो ये पता चलता है कि आने वाले दिनों में बीजेपी नेताओं पर भी गाज गिर सकती है और वो भी सलाखों के पीछे भेजे जा सकते हैं। तो सवाल ये है कि आखिर maharashtra की राजनीति में ये बाप बेटा कौन है, जिनका जिक्र संजय राउत ने अपने ट्वीट में किया है, जो आने वाले दिनों में जेल जाने वाले हैं। बता दें कि कुछ दिन पहले संजय राउत ने अपनी शिवसेना भवन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया था, जिसमें उन्होंने बीजेपी के वरिष्ठ नेता और पूर्व सांसद किरीट सोमैया और उनके बेटे नील सोमैया पर कई आरोप लगाए थे। किरीट और उनके बेटे पर पीएमसी बैंक घोटाले में हुई करोड़ों रुपए की धोखाधड़ी में शामिल होने का आरोप है। इस मामले में मुंबई पुलिस के आर्थिक अपराध शाखा ईओडब्ल्यू जांच कर रही है। कोयले की कमी के कारण परली ताप बिजली संयंत्र की एक इकाई से बिजली का उत्पादन बंद कर दिया गया है। इससे आने वाले दिनों में बिजली संकट गहरा सकता है। हालांकि राज्य के ऊर्जा मंत्री नितिन राउत का कहना है कि हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि बिजली संकट न आने पाए। बीते रविवार को मुंबई शहर में तकनीकी खराबी के कारण बिजली गुल हो गई, जिससे अफरा तफरी का माहौल बन गया। लोकल सेवाओं पर भी इसका असर पड़ा। अब गर्मियां शुरू हो गई है, ऐसे में आने वाले दिनों में बिजली की मांग बढ़ेगी। इसी बीच ऊर्जा विभाग के अनुसार बीड़ जिले में स्थित परली ताप बिजली संयंत्र में कोयले की कमी के चलते तीन बिजली उत्पादन इकाइयों में से एक को बंद कर दिया गया है। संयंत्र की तीन इकाइयों में प्रत्येक प्रतिदिन 250 मेगावाट बिजली पैदा कर सकती है।
दो दिन पहले मायानगरी मुंबई में टाटा पावर से आपूर्ति ट्रिपिंग के कारण दक्षिण और मध्य मुंबई में बिजली गुल हो गई थी। बाद में बीएमसी ने ट्वीट करके लोगों से माफी भी मांगी थी। बेस्ट के एक आधिकारिक बयान में कहा गया था कि टाटा की ग्रिड विफलता के कारण सायन, माटुंगा, परेल, दादर, सीएसएमटी, भायखला, चर्चगेट आदि में बिजली चली गई है। इसके चलते लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ा। बहरहाल कोयले की किल्लत के कारण प्रदेश के अन्य बिजली घरों में भी परेशानी हुई है। गर्मी के पहले संकट ने सावधान कर दिया है। समय रहते इस संकट को हल करने की चुनौती प्रबंधन और सरकार के सामने है। भाजपा के वरिष्ठ नेता व विधायक आशीष शेलार ने प्रदेश के पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे से लवासा सिटी परियोजना मामले में राज्य सरकार की भूमिका स्पष्ट करने की मांग की है। शेलार ने कहा कि गत दिनों बॉम्बे हाई कोर्ट ने पुणे की लवासा परियोजना मामले में तल्ख टिप्पणी की है। अदालत ने कहा है कि लवासा परियोजना में राकांपा अध्यक्ष शरद पवार के परिवार की सक्रिय भागीदारी है। शेलार के अनुसार अदालत ने इस परियोजना को राष्ट्रीय संपत्ति की लूट बताया है। साथ ही सत्ता का दुरुपयोग, प्रशासनिक लापरवाही, राजनीतिक मनमानी जैसी टिप्पणी भी की है। शेलार के मुताबिक अदालत ने कहा कि लवासा परियोजना की परिकल्पना शरद पवार की है। इस परियोजना में व्यक्तिगत रुचि राकांपा सांसद सुप्रिया सुले की है, जबकि उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने परियोजना की विभिन्न मंजूरियों में लापरवाही बरती है। परियोजना के लिए किसानों से ली गई जमीन का क्या हुआ, ये पता नहीं चल रहा है। इसलिए इस मामले में पर्यावरण मंत्री के रूप में आदित्य को सरकार की भूमिका स्पष्ट करनी चाहिए। दूसरी तरफ राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी की ओर से छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में दिए गए बयान से भाजपा ने किनारा कर लिया है। भाजपा विधायक शेलार ने कहा कि मैं राज्यपाल के बयान से सहमत नहीं हूं। बता दें कि औरंगाबाद में राज्यपाल ने समर्थ रामदास को छत्रपति शिवाजी महाराज का गुरु बताया था। राज्यपाल ने कहा था कि समर्थ के बिना शिवाजी महाराज को कौन पूछेगा।
केरल हाईकोर्ट ने 2 फरवरी को मलयालम समाचार चैनल मीडिया वन के प्रसारण अधिकारों को सस्पेंड करने के केंद्र सरकार के फैसले को बरकरार रखा है। तो श्रम और रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने बताया कि नियमों के मौजूदा ढांचे में बदलाव किए बिना मुद्दों को नियमों के माध्यम से लागू किया जाएगा। वहीं फिनटेक कंपनी भारत पे के संस्थापक रहे अश्नीर ग्रोवर के इस्तीफे के एक दिन बाद कंपनी की ओर से एक बयान जारी कर दिया गया है। कहा गया है कि ग्रोवर अब कर्मचारी, निदेशक या संस्थापक नहीं है। इसी बीच तमिलनाडु के सलेम जिले में एक न्यायिक मजिस्ट्रेट को उसके ऑफिस असिस्टेंट ने अदालत परिसर के अंदर चाकू मार दिया है। उधर अयोध्या तपस्वी छावनी के पीठाधीश्वर जगतगुरु परमहंस आचार्य ने कहा कि डिंपल ने भगवा का अपमान कर हिंदू समाज का अपमान किया है। जिस तरह से शूर्पणखा राक्षस कुल के विनाश का कारण बनी थी, वैसे ही डिंपल सपा के विनाश का कारण बनेगी। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
केरल हाईकोर्ट ने 2 फरवरी को मलयालम समाचार चैनल मीडिया वन के प्रसारण अधिकारों को सस्पेंड करने के केंद्र सरकार के फैसले को बरकरार रखा है। केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा गंभीर सुरक्षा मुद्दों का हवाला देते हुए केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने 31 जनवरी को चैनल को ऑफ एयर कर दिया था। बाद में हाईकोर्ट की एकल पीठ ने प्रसारण पर रोक लगा दी।
8 फरवरी को एकल पीठ ने भी केंद्र सरकार को विस्तार से सुनने के बाद सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के तर्क पर सहमति जताई। फिर मध्यम ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन, जो कि चैनल चलाता है, उसके संपादक प्रमोद रमन और Kerala union of working journalist ने प्रतिबंध पर सवाल उठाते हुए खंडपीठ का रुख किया। अब कई दिनों की बहस के बाद चीफ जस्टिस एस मणिकुमार और जस्टिस शाजी पी चाली की खंडपीठ ने पाया कि सूचना और प्रसारण मंत्रालय के फैसले में हस्तक्षेप करने की कोई वजह नहीं है। फैसला सुनाते हुए जस्टिस एन नागरेश ने कहा कि केंद्रीय गृह मंत्रालय की फाइलों को देखने के बाद उन्हें खुफिया जानकारी मिली है, जो चैनल को सुरक्षा मंजूरी से इनकार करने को सही ठहराती है। जमात इस्लामी के करीबी समूह द्वारा संचालित इस चैनल का 10 साल का प्रसारण लाइसेंस 29 सितंबर 2021 को खत्म हो गया था। कंपनी ने पिछले मई में इसके नवीनीकरण के लिए आवेदन किया था। 29 दिसंबर 2021 को गृह मंत्रालय ने इसे सुरक्षा मंजूरी देने से इनकार कर दिया और बाद में सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने 31 जनवरी को इसके प्रसारण को सस्पेंड कर दिया, जिसे हाईकोर्ट में चुनौती दी गई थी। श्रम मंत्रालय वेज कोड पर चिंताओं को दूर करने के लिए सभी क्षेत्रों के एचआर के साथ चर्चा कर रहा है। श्रम और रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने बताया कि नियमों के मौजूदा ढांचे में बदलाव किए बिना मुद्दों को नियमों के माध्यम से लागू किया जाएगा। मंत्री ने कहा कि श्रम संहिता को जल्द से जल्द लागू किया जाएगा। लगभग 26 राज्यों ने वेतन संहिता पर नियम अधिसूचित किए हैं और सभी राज्य सभी चार संहिताओं पर नियमों को अधिसूचित करने पर काम कर रहे हैं। हमने सामाजिक सुरक्षा संहिता को आंशिक रूप से लागू किया है, लेकिन हम चारों को व्यापक रूप से एक साथ देखना चाहते हैं। सरकार सब कुछ सर्वसम्मति से और पारदर्शी तरीके से करेंगी। वेतन संहिता पर नियोक्ताओं और कर्मचारियों के बीच मतभेद के सवाल पर उन्होंने कहा कि ऐसे कोई मतभेद नहीं है, कुछ चीज़ों को नियमों के जरिए सुलझाया जा सकता है। ये चर्चा की बातें हैं और हम आम सहमति बना रहे हैं। मासिक आधार पर हम ट्रेड यूनियन नेताओं और कंपनियों के मानव संसाधन विभाग के प्रमुखों के साथ विचार विमर्श कर रहे हैं। बता दें कि श्रम संहिता संसद में पहले ही पारित हो चुकी है। विभिन्न राज्य इन संहिताओं पर नियमों का मसौदा तैयार कर रहे हैं और आगे बढ़ते हुए हम आम सहमति बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि नया वेज कोड लैंगिक समानता पर जोर देता है और सरकार इस मुद्दे को लेकर चिंतित है। हम तय करेंगे कि कब इसकी जरूरत होगी। फिनटेक कंपनी भारत पे के संस्थापक रहे अश्नीर ग्रोवर के इस्तीफे के एक दिन बाद कंपनी की ओर से एक बयान जारी कर कहा गया है कि ग्रोवर अब कर्मचारी निदेशक या संस्थापक नहीं है। भारत पे ने यह भी कहा है कि उनका परिवार वित्तीय गड़बड़ियों में शामिल था। अश्नीर ग्रोवर ने मैनेजिंग डायरेक्टर और बोर्ड डायरेक्टर के पद से इस्तीफा दे दिया था। ग्रोवर ने आरोप लगाया था कि उन पर आधारहीन आरोप लगाए जा रहे हैं, दूसरी तरफ भारत पे ने आरोप लगाया है कि सह संस्थापक अश्नीर ग्रोवर के परिवार और उनके संबंधियों ने कंपनी के कोष का बड़े पैमाने पर दुरुपयोग किया है। अभी कुछ दिनों पहले आर्थिक अनियमितताओं के चलते अश्नीर की पत्नी माधुरी जैन ग्रोवर को भी कंपनी से बर्खास्त कर दिया गया था। कंपनी ने एक बयान में कहा कि निदेशक मंडल ग्रोवर परिवार के निंदनीय आचरण से भारत पे इसके मेहनती कर्मचारियों और विश्वस्तरीय प्रौद्योगिकी प्रतिष्ठा को धूमिल नहीं होने देगा। ग्रोवर अपने गलत कामों की वजह से अब कंपनी के संस्थापक या निदेशक या कर्मचारी तक नहीं है। वहीं अश्नीर ने अपने इस्तीफे में कंपनी के बोर्ड मेंबर पर ही आरोप लगाया था कि वो ग्रोवर को आरोपों में घसीटने के साथ साथ कंपनी की ब्रांड वैल्यू को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं। उन्होंने लिखा है कि 2022 की शुरुआत से ही मुझे आधारहीन आरोपों में घसीटा जा रहा है। मुझ पर और मेरे परिवार पर हमला किया जा रहा है। वो बस मुझे ही चोट नहीं पहुंचा रहे हैं, उस कंपनी की प्रतिष्ठा को भी चोट पहुंचा रहे हैं जिसे बचाने का दावा वो कर रहे हैं।
तमिलनाडु के सलेम जिले में एक न्यायिक मजिस्ट्रेट को उसके ऑफिस असिस्टेंट ने अदालत परिसर के अंदर ही चाकू मार दिया। मजिस्ट्रेट को एक सरकारी मेडिकल कॉलेज के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। न्यायिक मजिस्ट्रेट चतुर्थ पर ए प्रकाश नामक ऑफिस असिस्टेंट ने उनके कैबिन के अंदर हमला किया था। हालांकि चाकू से किए गए इस हमले में न्यायाधीश को मामूली चोटें आई हैं और उन्हें सरकारी मोहन कुमार मंगलम मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती कराया गया है। हस्तमपट्टी पुलिस ने प्रकाश के खिलाफ धारा 307 के तहत मामला दर्ज किया है। स्थानीय पुलिस ने आरोप लगाया है कि प्रकाश को हाल ही में ओमलूर कोर्ट से ट्रांसफर किया गया था और वो इससे नाराज था। प्रकाश ने मजिस्ट्रेट से तबादले का कारण पूछा तो बताया गया कि प्रधान जिला न्यायाधीश ने तबादला करने का आदेश दिया है। इसके बाद उसने चाकू निकाला और मजिस्ट्रेट पर हमला कर दिया। बता दें कि झारखंड में धनबाद के अतिरिक्त जिला और सत्रह न्यायाधीश उत्तम आनंद की जुलाई 2021 में हत्या कर दी गई थी। मॉर्निंग वॉक पर गए न्यायाधीश को एक ऑटो से टक्कर मार दी गई थी, जिसमें उनकी मौत हो गई थी। मामले की सीबीआई जांच हुई। शुरुआत में माना जा रहा था कि जज आनंद की मौत एक दुर्घटना थी। घटना के सीसीटीवी फुटेज सामने आने के बाद पता चला ऑटो से जानबूझकर जज को टक्कर मारी गई थी, जबकि वो सड़क के किनारे चल रहे थे। इस घटना के बाद सुप्रीम कोर्ट ने न्यायाधीशों की सुरक्षा को स्वतः संज्ञान लिया था। अयोध्या तपस्वी छावनी के पीठाधीश्वर जगतगुरु परमहंस आचार्य ने समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की पत्नी व पूर्व सांसद डिंपल यादव के बयान को लेकर नाराजगी जताई है। उन्होंने भगवा रंग को लोहे में लगी जंग जैसा बताया था। आचार्य ने कहा कि डिंपल ने भगवा का अपमान कर हिंदू समाज का अपमान किया है। जिस तरह से शूर्पणखा राक्षस कुल के विनाश का कारण बनी थी, वैसे ही डिंपल सपा के विनाश का कारण बनेगी। इसी क्रम में उन्होंने कहा कि कोविड महामारी को बड़े-बड़े देश नहीं झेल पाए। प्रधानमंत्री मोदी और सीएम योगी आदित्यनाथ ने इसे काफी हद तक रोकने में सफलता पाई है।
लोगों को निःशुल्क वैक्सीन और राशन उपलब्ध करवाया गया है। योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में फिर से भाजपा सरकार बनने जा रही है। एक हज़ार वर्षों की तपस्या का परिणाम है जो भारत को प्रधानमंत्री मोदी जैसा प्रधानमंत्री मिला है। परमहंस आचार्य ने कहा कि मेरी कामना है कि भारत हिंदू राष्ट्र बने। मुस्लिम देशों में जैसे हिंदुओं को मताधिकार का अधिकार नहीं है, वैसे ही व्यवस्था भारत में भी लागू होनी चाहिए। बता दें कि 25 फरवरी को सिराथू में एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए डिंपल यादव ने कहा था कि मौजूदा डबल इंजन की सरकार है। जब लोहे में जंग लगता है तो उसका रंग क्या होता है? मुझे लगता है जिस रंग के कपड़े हमारे मौजूदा मुख्यमंत्री पहनते हैं, उसी रंग का होता है। ऐसे जंग वाले इंजन को हटाने का समय आ गया है। डिंपल यादव के बयान को लेकर लगातार साधु संतों में नाराज़गी देखने को मिल रही है।
दुनिया भर की नजर कोरोना संक्रमण से हटकर रूस यूक्रेन युद्ध पर आकर ठहर गई है। अलग अलग प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा है कि पुतिन ने बड़ी गलती कर दी है। उन्होंने बिना किसी उकसावे के यूक्रेन पर हमला किया है। तो तिरंगे की आड़ में पाकिस्तान और तुर्की के लोगों ने यूक्रेन से भागकर अपनी जान बचाई। वहीं बैडमिंटन की विश्वव्यापी संस्था बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने रूस और बेलारूस को अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंटों से निलंबित कर दिया है। इसी बीच भारत में यूक्रेन के राजदूत इगोर पोलिखा का एक बयान सुर्खियों में है। इगोर पोलिखा ने यूक्रेन में रूसी हमले की तुलना मध्यकालीन भारत में राजपूतों के खिलाफ मुगलों के कथित जनसंहार से किया है। उधर vice chief marshal Sandeep Singh ने कहा है कि ताजा मामले का भारत और रूस के संबंधों पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि दोनों ही देश अपनी अपनी जगह मजबूत है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने अपने पहले स्टेट ऑफ द यूनियन संबोधन में रूस की आक्रामकता का सामना करने और अमेरिकी मुद्रास्फीति को काबू करने का संकल्प किया। रूस के यूक्रेन पर आक्रमण करने के बीच बाइडन के इस भाषण के मायने और बढ़ गए हैं। राष्ट्रपति ने अपने भाषण की शुरुआत भी यूक्रेन संकट के मुद्दे से ही की। उन्होंने सदन के कक्ष में उपस्थित सांसदों से कहा कि वे खड़े होकर यूक्रेन के लोगों के जज्बे को सलाम करें। इसके बाद सभी सांसद खड़े हो गए। बाइडन ने कहा कि अपने पूरे इतिहास में हमने यह सबक सीखा है कि जब तानाशाह को अपनी आक्रामकता की कीमत नहीं चुकानी पड़ती तो वे और अधिक अराजकता फैलाने लगते हैं। इस दौरान बाइडन ने घोषणा की कि अमेरिका अपने हवाई क्षेत्र को रूसी विमानों के लिए बंद कर रहा है और कहा कि अन्य दंडात्मक कदमों के साथ उठाया गया यह कदम रूस को कमजोर करेगा। उन्होंने कहा कि पुतिन ने बड़ी गलती कर दी है। उन्होंने बिना किसी उकसावे के यूक्रेन पर हमला किया है। पुतिन को लगता था कि यूक्रेन कमजोर है, उसे आसानी से रौंदा जा सकता है। हालांकि उनका यह अनुमान गलत था। कोविड 19 वैश्विक महामारी के प्रकोप के बाद यह पहला मौका था जब संसद के सभी सदस्यों को सदन में आमंत्रित किया गया। सांसद वॉल डेमिंग्स ने कहा कि सभी लोगों को पता है, दुनिया में जो कुछ भी होता है उसका सीधा असर यहाँ होता है।
यूक्रेन और रूस के युद्ध हालात दिन ब दिन बिगड़ते जा रहे हैं। जंग की शुरुआत से अब तक ढेरों जान माल का नुकसान हो चुका है। रूस लगातार यूक्रेन पर ताबड़तोड़ हमले कर रहा है। इन सब के बीच हजारों भारतीय नागरिक व छात्र यूक्रेन में फंसे हुए थे, जिन्हें वापस देश लाने के लिए भारत सरकार ऑपरेशन गंगा अभियान चला रही है। इस अभियान के तहत हजारों छात्र और नागरिक अपने वतन और अपने परिवारजनों के पास वापस पहुंचाए जा चुके हैं। यही नहीं, देश के तिरंगे ने भी भारतीयों के अलावा पाकिस्तान और तुर्की के लोगों को भी यूक्रेन से निकालने में मदद की। यूक्रेन से रोमानिया के बुखारेस्ट शहर पहुंचे भारतीय छात्रों ने बताया कि राष्ट्रीय तिरंगे ने उन्हें और साथ ही कुछ पाकिस्तानी और तुर्की छात्रों को युद्धग्रस्त देश में विभिन्न चौकियों को सुरक्षित रूप से पार करने में मदद की। दक्षिणी यूक्रेन के ओडेसा से आए एक मेडिकल छात्र ने कहा कि हमें यूक्रेन में कहा गया था कि भारतीय होने और भारतीय ध्वज ले जाने से हमें कोई समस्या नहीं होगी। एक छात्र ने कहा कि मैं बाजार की ओर भागा, कुछ रंगीन स्प्रे और एक पर्दा खरीदा। फिर मैंने पर्दा काट दिया और इसे भारतीय तिरंगा बनाने के लिए स्प्रे पेंट किया। इसी तरह कुछ पाकिस्तानी और तुर्की छात्रों ने भी भारतीय झंडे का इस्तेमाल कर चौकियों को पार किया। एक छात्र ने कहा कि तुर्की और पाकिस्तानी छात्र भी भारतीय झंडे का इस्तेमाल कर रहे थे। भारतीय ध्वज पाकिस्तानी तुर्की छात्रों के लिए बहुत मददगार बना। बैडमिंटन की विश्वव्यापी संस्था बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने रूस और बेलारूस को अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंटों से निलंबित कर दिया है। बीडब्ल्यूएफ द्वारा यह कदम यूक्रेन पर रूस के आक्रमण करने के कारणों के चलते लिया गया है। बीडब्ल्यूएफ द्वारा रूस और बेलारूस में आगामी दिनों आयोजित होने वाले सभी स्वीकृत टूर्नामेंटों को पहले ही रद्द कर दिया था। बीडब्ल्यूएफ ने एक बयान में जारी कर कहा है कि हमने अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के आग्रह को स्वीकार करते हुए यह निर्णय लिया है। आईओसी ने रूस या बेलारूस में होने वाले किसी भी खेल आयोजनों को स्थानांतरित करने या रद्द करने के लिए खेल महासंघों से आग्रह करने की अपील की थी, जिसे हमने मान लिया है। हम इन देशों का प्रतिनिधित्व करने वाले एथलीटों और अधिकारियों को किसी भी बीडब्ल्यूएफ स्वीकृत अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट में भाग लेने से निलंबित करते हैं। रूस और बेलारूस की सरकारों के खिलाफ विरोध प्रकट करने के लिए हमारे पास इससे बेहतर या मजबूत विकल्प नहीं हो सकता। मानवता की रक्षा के लिए ऐसा करना आवश्यक हो गया था। बीडब्ल्यूएफ का यह कदम रूस और बेलारूस में टूर्नामेंट रद्द करने के एक दिन बाद आया है। इससे पूर्व आईओसी ने सभी अंतर्राष्ट्रीय खेल संघों और खेल आयोजनों के आयोजकों से इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स में रूस और बेलारूस के एथलीटों और अधिकारियों को आमंत्रित करने या उनकी भागीदारी पर रोक लगाने के लिए कहा था। यूक्रेन पर रूस के हमले के बीच भारत में यूक्रेन के राजदूत इंगोर पोलिखा का एक बयान सुर्खियों में है। इंगोर पोलिखा ने यूक्रेन में रूसी हमले की तुलना मध्यकालीन भारत में राजपूतों के खिलाफ मुगलों के कथित जनसंहार से किया है। यूक्रेन के खार्किव शहर में रूसी हमले में एक भारतीय छात्र की मौत के बाद पोलिखा नई दिल्ली स्थित भारतीय विदेश मंत्रालय पहुंचे थे। यूक्रेनी राजदूत ने कहा कि रूस का हमला मुगलों ने राजपूतों को जिस तरह से जनसंहार किया था वैसा ही है। मैं दुनिया के सभी प्रभावी नेताओं से अपील करता हूं कि पुतिन के खिलाफ सभी संसाधनों का इस्तेमाल करते हुए हमला रोके। मैं मोदी जी से भी अपील करता हूं। यूक्रेन के राजदूत की मुगलों वाली टिप्पणी पर कड़ी आपत्ति जताते हुए ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अध्यक्ष और हैदराबाद से लोकसभा के सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि मान्यवर भारत के मध्यकालीन इतिहास का आधा अधूरा ज्ञान अपने पास ही रखे। इसमें इस्लामोफोबिया की बू आती है। जो चाल है उसे गलत तरीके से पेश मत कीजिए। मैं हैरान हूँ कि नरेंद्र मोदी का ध्यान खींचने के लिए उन्हें मुगलों के इस्तेमाल का आइडिया कहाँ से आया। बता दें कि जिस दिन रूस ने यूक्रेन पर हमले की घोषणा की थी, उस दिन दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए यूक्रेन के राजदूत ने कहा था कि भारत की कूटनीति कौटिल्य चाणक्य के जमाने से है। तब यूरोप में कोई सभ्यता भी नहीं थी। भारत सालों से वैश्विक ताकत रहा है। भारत गुटनिरपेक्ष आंदोलन का अगुआ रहा है। यूक्रेन पर हमले के चलते अमेरिका समेत कई पश्चिमी देशों ने रूस पर प्रतिबंध लगाए हैं। इस मामले में vice chief marshal Sandeep Singh ने कहा कि इसमें भारत और रूस के संबंधों पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि दोनों ही देश अपनी अपनी जगह मजबूत है। रूस के साथ हमारे संबंध पहले की ही तरह मजबूत करेंगे। रूस ने यूक्रेन पर 24 फरवरी को हमला शुरू कर दिया था। इसके बाद अमेरिका ने रूस पर कई तरह के आर्थिक प्रतिबंध लगा दिए हैं। इसके अलावा यूरोपीय यूनियन और अमेरिका ने रूस के बड़े नेताओं की विदेश संपत्ति को जब्त करना शुरू कर दिया है। भारत भी अपने नागरिकों को यूक्रेन से निकालने की कोशिश कर रहा है। वहीं भारत ने यूक्रेन को मानवीय सहायता भी भेजी है। यूएनएससी में भारत ने अपना रुख तटस्थ बनाए रखा है। वहीं भारत हमेशा बातचीत के जरिए हल निकालने की वकालत करता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा में यूक्रेन संकट पर बातचीत के लिए जब वोट कराया गया तो 15 में से 11 ने इसके समर्थन में वोट किया, जबकि भारत और चीन ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। वहीं रूस ने इस प्रस्ताव के खिलाफ वोट किया था। यूक्रेन बार बार दोहरा रहा है कि भारत को इसमें दखल देना चाहिए और रूस से आक्रमण रोकने के लिए कहना चाहिए। भारत ने सीधे तौर पर रूस से कोई अपील नहीं की है, लेकिन युद्ध और हिंसा को गलत बताया है। वहीं चीन रूस के साथ बैकडोर से खड़ा दिखाई दे रहा है। उसने इस हमले को कभी गलत नहीं बताया।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNEWS. नमस्कार।